cricket का बाबा को मुझे cricket का बाबा। देखो यार, babar azam का सो आया आया। shaheen afridi और हारिस रऊफ विकेट लेगा, लिया। पाकिस्तान की टीम ने 300 से ऊपर टारगेट दिया दिया। हमारे पड़ोसी रोएंगे, रोए। Man of the match Babar Azam बनेगा, बना। देखो यार, और क्या क्या बताऊं मैं आपको। तो शुरू होने से पहले यार हमारे CrickComedy चैनल को सब्सक्राइब कर दो, तो ये हुलिया भी चेंज करके आते हैं।
दिन एक दिन किसी को सबको मरना है।
वाह क्या बात
चाहे अब ऐसे म-, अब इनके हाथ से मरना होता तो इनके हाथ से मरते।
ये आपके पिताजी हैं।
यस।
40 सेंटीग्रेड की धूप में जिस तरह हमारे लड़कों ने और नेपाली लड़कों ने खेला, सल्यूट करना चाहता हूँ हमारे पाकिस्तान cricket के खिलाड़ियों को और दूसरे cricket के खिलाड़ियों को, जो कि इतनी तेज़ धूप में अपनी टीम के लिए खेलते हैं, अपने मुल्क के लिए खेलते हैं। सबसे पहले मैं सल्यूट करता हूँ, सलाम करता हूँ, क्योंकि कल हमें देखने को मिला कि 40 डिग्री सेंटीग्रेड में ये मैच हो रहा था और किस तरह हमारे फास्ट बॉलर और नेपाली फास्ट बॉलर किस तरह बॉलिंग कर रहे थे और फील्डिंग कर रहे थे। तो सल्यूट करना चाहिए। खैर यार, मैच की बात करते हैं। आज का मैच जो था वो पहला मैच था, Asia Cup का आगाज था, जिसमें पाकिस्तान और nepal आपस में टकराना था। हमारे KING BABAR AZAM और साथ ही रोहित जो है वो टॉस के लिए आए, लेकिन हमारे KING BABAR AZAM ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया और नेपालियों को जो है वो पहले बॉलिंग का फैसला दिया। लेकिन हमारे जैसे ही बकर ओपनर और इमाम उल हक आए, लेकिन यार हमारी जो बैटिंग है वो ठुस हो गई थी। लेकिन फिर भी मोहम्मद रिजवान ने babar azam का साथ दिया थोड़ा थोड़ा करके। फिर उसके बाद 111 पे मोहम्मद रिजवान भी चलते बने और साथ ही फिर आए हमारे चाचू iftikhar अहमद और भाई KING BABAR AZAM ने जिस तरह इनिंग्स के लिए सल्यूट करना चाहिए babar azam को, babar azam किंग हमारा वापस आ गया। यार छक्के पे चौका, चौके पे चौका। babar azam और iftikhar अहमद ने जिस तरह इनिंग्स है वो बिल्ड किया है ना पाकिस्तान टीम के लिए, क्योंकि वो मैच फंस गया था 124 पे पाकिस्तान टीम के 4 आउट हो गए थे, क्योंकि nepal ने भी पाकिस्तान को फंसा दिया था इस मैच में। लेकिन फिर babar azam खड़े थे। मुझे यकीन था कि babar azam अगर टिक जाए तो babar azam अपनी सेंचुरी बनाकर छोड़ेंगे और पाकिस्तान टीम को एक बहुत बड़ा टारगेट दे कर ही छोड़ेंगे। तो पाकिस्तान की टीम की जानिब से babar azam ने बहुत जबरदस्त इनिंग्स खेली है, जिसमें babar azam ने यार 14 चौके लगाए हैं और 4 छक्के लगाए हैं और सबसे तेज तरीन 19वीं सेंचुरी बना ली हमारे KING BABAR AZAM ने। Babar Azam you are beauty, क्योंकि पूरी तमाम की दुनिया जो है वो आपकी तारीफें कर रही है, बहुत लोग जो है वो आप लोग आपकी तारीफें कर रही है, हम पाकिस्तानी cricket के फैन जो है वो आपकी तारीफें कर रही है, क्योंकि जिस तरह इनिंग्स के लिए बाबर ने, क्योंकि सभी को पता है कि पाकिस्तान की टीम जो थी वो प्रेशर में थी, जिस तरह babar azam ने आकर वो प्रेशर हैंडल किया, पाकिस्तान को इनिंग्स बिल्ड करके दी, पाकिस्तान को आगे तक लेकर गए, शानदार किस्म की उन्होंने बारी खेली है। यार babar azam ने कमाल कर दिया, क्योंकि babar azam ने 150 रन बनाए हैं, जिसमें 3 छक्के लगातार उन्होंने एक ही ओवर में लगाए हैं। हालांकि मुझे इससे पहले babar azam इतने खौफनाक बैट्समैन नहीं दिखे जिसमें हमें nepal की जानिब से दिखे। सोचो यार, babar azam और iftikhar अहमद, होए होए होए, iftikhar अहमद ने तेज तरीन सेंचुरी, अपनी मेडल सेंचुरी बना ली अपनी टीम के लिए। और जिस तरह वो उस iftikhar अहमद के एक्सप्रेशन थे, होए होए, मैं तो भूल ही नहीं सकता। iftikhar अहमद ने भी ग्यारह चौके और चार छक्के लगाए अपनी टीम के लिए और क्या एक्सप्रेशन किया हंड्रेड के बाद, सल्यूट करना चाहिए। और वो बता रहा है, उसका जिस्म बता रहा है कि यार आपने मुझे क्यों बिठाया था, सऊद शकील को क्यों खिलाया था पाकिस्तान के खिलाफ तीसरे मैच में, तो भाई मैं आपका मेन प्लेयर हूँ, ये iftikhar अहमद ने कहा था। और iftikhar अहमद और babar azam ने जिस तरह पाकिस्तान के लिए खेला, तीन सौ से ऊपर लेकर गए हैं पाकिस्तान की टीम के लिए, दो सौ प्लस पार्टनरशिप हुई है। सोचो हमारे पड़ोसियों का क्या हाल हुआ होगा। तीन सौ बयालीस रन पाकिस्तान की टीम ने बनाए और फिर बारी आई nepal की। अच्छा, मुझे तो एक ये समझ नहीं आता कि यार पाकिस्तान की टीम पूरे पचास ओवर खेली थी और फिर दूसरी टीम को जो है यार वो जल्दी आउट कर देती है। अल्लाह के बंदो वो भी खेलने आए हैं, उनको खेलने तो दो जरा। shaheen afridi ने पहले ओवर में विकेट ली, नसीम शाह ने पहले ओवर में विकेट ली, हारिस रऊफ ने बहुत अच्छी बॉलिंग की, शादाब खान ने बहुत अच्छी बॉलिंग की। यार मुझे तो ये लग रहा है कि nepal वालों के साथ बहुत बुरा हुआ। एक तो उनके अपने सपोर्टर्स ने ही उनको धोखा दे दिया और साथ ही गूगल वालों ने भी धोखा दे दिया। खैर यार nepal तो ये मैच हार गया, लेकिन दुआ करता हूँ कि nepal की टीम जो है वो भारत को हरा दे, क्योंकि दूसरा मैच nepal का भारत के साथ ही होना है और हमारा भी भारत के साथ होना है। लेकिन खैर यार पाकिस्तान की बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग तीनों बहुत जबरदस्त की कल के मैच में। और कल के मैच से ही दूसरी टीमों को ये मैसेज मिला होगा कि ये Asia Cup और वर्ल्ड कप जीतने आए हैं, क्योंकि हमारे KING BABAR AZAM ने साफ साफ कह दिया कि यार हम जो है वो वर्ल्ड कप और Asia Cup जीतने आए हैं, ना कि हम इंडिया के साथ मैच खेलने आए हैं खाली। हम जो है वो यहाँ पर आकर डोमिनेट करेंगे, दूसरी टीमों को जीते रहेंगे। ये हमारी जो है वो शुरुआत होगी। पहला मैच तो बहुत अच्छा खेला है पाकिस्तान की टीम ने। असली मुकाबला आने वाला है श्रीलंका में और मुझे यकीन है कि यार हम जो है वो इंडिया को भी हरा देंगे। दो सितंबर को मैच है और अस्सी परसेंट चांसेस है बारिश के। दो सितंबर में जो हमारा मैच होना है इंडिया के खिलाफ कैंडी में, वहां पर अस्सी परसेंट चांस है कि पाकिस्तान वर्सेस इंडिया के मैच में बारिश हो, लेकिन हम दुआ करते हैं कि वो बारिश ना हो और पूरे पचास पचास आवर्स का हो। पाकिस्तान की टीम जो है वो इंडिया को आसानी से हरा देगी। और आप भी कमेंट सेक्शन में बताओ कि पाकिस्तान की टीम जो है वो इंडिया को हरा पाएगी या नहीं, और क्या babar azam जो है वो हंड्रेड प्लस रन करेंगे एक बार फिर इंडिया के खिलाफ या नहीं। और हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि सीरीज का तीसरा एपिसोड जो है वो फिर आएगा पाकिस्तान वर्सेस इंडिया की। मैं प्रेडिक्शन करूंगा, मेन प्लेयर्स बताऊंगा कि पाकिस्तान के कौन से मेन प्लेयर्स हैं जो कि इंडिया के खिलाफ चल सकते हैं और इंडिया के कौन से मेन प्लेयर हैं जो कि पाकिस्तान के खिलाफ चल सकते हैं। virat kohli को कौन रोक सकता है ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन दूसरे तीसरे एपिसोड में। खैर मुझे इजाजत दीजिए, और आपने अगर हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया यार सब्सक्राइब कर दो, क्यों नहीं सब्सक्राइब करते? अब तो Asia Cup भी आ चुका है, वर्ल्ड कप भी आने वाला है, लेकिन इतनी मेहनत के बावजूद यार आप मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे, तो यार सपोर्ट करो, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दो, बिल नहीं आ जाता आपको। ओके, अल्लाह हाफिज़।